हेलो दोस्तों, S.k Electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे पास ये fridge की पीसीबी आई है रिपेयर होने के लिए, और दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ fridge की पीसीबी में कमाई बहुत अच्छी है और सिर्फ इसमें एक सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। अगर 100% पीसीबी है तो 100 में से 99% एक ही फॉल्ट आता है। इसमें मैं आपको दिखाऊंगा हमारी पीसीबी डेड हो जाती है। आप सोचेंगे कि भाई ये फ्यूज व्यूज बदल दें तो आपका ठीक हो जाए, तो यहाँ पे लाइव और न्यूट्रल देना पड़ता है। तो यहाँ से लाइन होकर इस कैपेसिटर पे जाती है, इस कैपेसिटर का सारा खेल है इसमें। तो सबसे पहले हमारा क्या होता है, इसमें जो हाई वोल्टेज भी आएगा उससे भी कुछ नहीं होता, लेकिन जो एक मेन है ना, इसमें एक छोटी सी कंपोनेंट ख़राब होता है। जितनी भी आप पीसीबी ले लेना, छोटी इस तरह की कंबाइंड पीसीबी है, उसमें सिर्फ एक फ्यूज़ ख़राब होता है। वो मैं आपको बताऊंगा कहाँ पे होता है। बहुत अजीबोगरीब फ्यूज़ है, आप कहोगे कि सर ऐसा कैसा हो सकता है। तो देखिए यहाँ पे एक सर्किट लग के यहाँ पी एक पीएफसी सर्किट बना रखा है। यहाँ पे यहाँ पे 15 वोल्ट के लिए एक सप्लाई बनती है, देख सकते हो। इसमें एक 15 वोल्ट के लिए सप्लाई बनती है जो कि हमारे आईपीएम को चलाती है। यहाँ के यहाँ पे आईजीबीटी लगे हुए हैं। तो अब देखिए इसमें सीन क्या है, मैं अभी आपको पूरा समझा दूंगा। जैसे हम इसमें 220 वोल्ट देते हैं, वो हमारी कंप्रेसर पे नहीं जाती, वो हमारा कैपेसिटर पे जाती है। ये जो आईपीएम लगे हुए हैं इस कनेक्टर द्वारा जाती है, ये जो कनेक्टर लग रहा है काला सा। लेकिन वो जाती कब है, जब हमारा दोस्तों उसे मेन आईसी कंट्रोल करे, और उस मेन आईसी को जो वोल्टेज की जरूरत पड़ती है वो पड़ती है 12 से 15 वोल्ट, और वो वोल्टेज अगर बंद हो जाती है तो तुरंत हमारी ये पीसीबी डेड हो जाती है। और वही इसमें दोस्तों सबसे ज़्यादा फॉल्ट आता है। अब वो फॉल्ट बनता कहाँ से, कैसे आता है, अभी आपको दिखाऊंगा पूरा कंप्लीट। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, और जो चैनल पे पहली बार आए हैं, विजिट किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। देखिए अब ये पीसीबी मैंने इसमें मेन लाइन दे दी। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, जो मेन कैपेसिटर है ना, बड़े वाला जो आपको कंडेंसर दिख रहा है, इस पर आपको वोल्टेज चेक करनी है, डीसी वोल्टेज, ठीक है। तो मैं इस पर डीसी वोल्टेज चेक करता हूँ सबसे पहले। देखिए यहाँ देखिए माइनस दो सौ पिचासी वोल्टेज आ रहे हैं, ठीक है। मैं प्लस की तरफ लगा लेता हूँ, यहाँ तक आ रहे हैं। कस्टमर कहना है बिल्कुल डेड है ये पीसीबी। तो 285 वोल्ट आ रहे हैं। तो जैसे यहाँ पे एक छोटा सा सफ़ेद फ्यूज़ होता है, ये हमारा दोस्तों एक छोटी सी सप्लाई के लिए लगा होता है 15 वोल्ट के लिए, ठीक है। ये 15 वोल्ट के लिए हमारा फ्यूज़ लगा होता है, इसमें एक छोटी सप्लाई बनाई होती है 0.15 के लिए। अभी मैं दिखाऊंगा। और यहाँ पे 15 वोल्ट का सिंबल या 12 वोल्ट का सिंबल जरूर मिलेगा आपको आगे की तरफ। तो वहाँ पे हमारी वोल्टेज आ रही है नहीं आ रही है, आपको ये चीज़ चेक करनी है। तो इसमें क्या है, वो वोल्टेज हमारी नहीं बन रही होगी, तभी ये डेड होता है। तो आप देख सकते हो मैं यहाँ पे जो चेक कर रहा हूँ, यहाँ पे एसी के 2-3 वोल्टेज दिखा रहा है सिर्फ, ये देख सकते हो। मीटर में कोई वोल्टेज वैसे नहीं आ रही। देखिए माइनस से प्लस वाले पॉइंट पे यहाँ पे कैपेसिटर लगा हुआ है, यहाँ से माइनस से, और जहाँ 15 वी लिखा हुआ है उस पॉइंट पे मैं चेक कर रहा हूँ, तो कोई भी हमें वोल्टेज नहीं मिल रही। क्यों नहीं मिल रही, देखिए इसका बहुत सिंपल सा है, मैं दोबारा से दिखाता हूँ आपको। सर्किट में कनेक्ट है लाइन, देख सकते हो लाइन कनेक्ट है, यहाँ पे देख लीजिए। पहले आपको वोल्टेज दिखाता हूँ। देखिए 212 वोल्टेज मिल रही है, 231 सॉरी, ठीक है, 231 वोल्टेज मिल रही है। लेकिन जो सर्किट में यहाँ पे वोल्टेज आनी चाहिए थी ना 15 वोल्टेज, वो यहाँ आ ही नहीं रही है। यही वोल्टेज इसको डेड करती है, यही वोल्टेज इसको डेड करती है। इसका कंबाइन कैसे सिस्टम बना होता है यहाँ देख सकते हो, अभी मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ से ये फ्यूज लगा होता है प्लस वाले से, ये फ्यूज लगा होता है प्लस वाले से, ये देखिए फ्यूज लगा होता है प्लस वाले से, माइनस और डायरेक्ट होता है। और ये देखिए प्लस दूसरी तरफ फ्यूज के लाइन नहीं आ रही। आप ये सोचो कि कोई रेजिस्टेंस है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये जो होता है 400 मिली एम्पियर का एक फ्यूज लगा होता है, और फ्यूज से सीधा लाइन आती है यहाँ पे आईसी पे, आईसी से कोयल पे, कोयल से सीधा हमारे कैपेसिटर पे, ठीक है। अब ये सीन क्या करती है, ये हमारी मेन जो यहाँ पे हाई वोल्टेज बनी, यहाँ पे ये जो फ्यूज है उससे आगे की तरफ दोस्तों 15 वोल्टेज के लिए कन्वर्ट करती है सप्लाई। उस सप्लाई में झटका वटका लग जाए थोड़ी तेज वोल्टेज का, तो क्या होता है यहाँ पे हमारे दोस्तों ये फ्यूज़ तुरंत ही उड़ जाता है, 400 मिली एम्पेयर का होता है। तो मैं यहाँ पे दोस्तों आपकी 2 वाट की 80 ओम की रेजिस्टेंस लगा रहा हूँ, 2 वाट की 80 ओम की रेजिस्टेंस लगा रहा हूँ, कैपेसिटर डिस्चार्ज करके मैंने लाइन बंद कर दी। इस फ्यूज़ की जगह 80 ओम की 2 वाट रेजिस्टेंस लगाता हूँ मैं यहाँ पे। अभी मैं यहाँ पे इसको दोस्तों सोल्ड करूँगा, अभी आप देखना, ध्यान देना। तो दोस्तों जितना भी पीसीबी है इस तरह की जिसमें डब्बे के अंदर एक पीएफसी, मतलब एक सर्किट के अंदर पैक हो रही होगी, मतलब जैसे आपने फ्रिज के अंदर से पीसीबी निकाली, एक डब्बे के अंदर आपको ये पीसीबी लगी हुई मिलेगी, और इसकी पीसीबी की कीमत रहती है पैंतीस से चार हज़ार रुपये, पैंतीस सौ से चार हज़ार रुपये कीमत रहती है इस पीसीबी की। और मेन चीज़ है फिर मिले ना मिले, और जो इसमें निन्यानवे परसेंट जो फॉल्ट बनता है यही फॉल्ट बनता है कि इसका ये जो फ्यूज़ है वो हमारा डैमेज हो जाता है, मतलब ये ओपन हो जाता है। और इसकी जो वैल्यू होती है वो 400 मिली एम्पियर 250 वोल्ट पे होती है। अगर इससे ऊपर जाती है ना वोल्टेज तो तुरंत ही अपने आप ही ओपन हो जाता है। तो हम इसमें दोस्तों रेजिस्टेंस भी लगा सकते हैं यहाँ पे आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम दोस्तों जो इसमें रेजिस्टेंस का यूज़ कर रहे हैं 80 ओम की रेजिस्टेंस यूज़ कर रहे हैं। आप कम ओम की भी चेक लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। 100 के अंदर अंदर लगानी है आपको, 100 ओम के अंदर अंदर लगानी है। और 1 वाट 2 वाट लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। हाफ वाट क्वार्टर वाट भी लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे 400 मिली एम्पियर है और 400 मिली एम्पियर इसमें आएंगे ही नहीं, बहुत ही कम मिली एम्पियर आते हैं इसमें। तो देखिए दोस्तों अब हम दोनों तरफ यहाँ पे सोल्डिंग कर रहे हैं फ्यूज़ के, और अब हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस को इंसर्ट कर देंगे और हमारी पीसीबी में लाइन आ जाएगी और हमारी सर्किट चलने लग जाएगा, मुझे पूरा यकीन है। और दोस्तों आप इससे अच्छे खासे पैसे ले सकते हो कस्टमर से, 400-500 भी ले लोगे वो मना नहीं करेगा, क्योंकि दोस्तों वो भी तो कमाएगा उससे, 1500 से 2000 रुपये आराम से वो लेकर आएगा। और आप बेफिक्र होकर चाहे गारंटी दे दो, ख़राब नहीं होगा।
तो भाई ये देख सकते हो, पर मैं इतने नहीं लूँगा, मैं सौ सवा सौ रुपये लूँगा बस भाई, जो अपनी हम सर्विस है, मेहनत है, अपना समय दे रहे हैं, बस मैं इतना ही लेता हूँ, क्योंकि मैं बहुत कम पैसे लेता हूँ। मेरी आदत यही है शुरू से, चाहे मेरे पास ग्राहक आए चाहे क्या है, चाहे दुकानदार आए, कैसा भी आए, मैं उससे बहुत कम पैसे लेता हूँ शुरू से ही। तो यहाँ पे आपको ये रेजिस्टेंस फिट कर देनी है, मैंने यहाँ पे रेजिस्टेंस फिट कर दी है, देख सकते हो। और अभी मैं आपको दोस्तों चला के दिखाऊंगा। अब इसमें कोई लाइट इंडिकेटर तो है नहीं, सिर्फ आपको पता कैसे लगाना है, जो इसकी सप्लाई बनती है वो पूरी सप्लाई बननी चाहिए, बस आपको ये ध्यान देना है। तो हमने ये रेजिस्टेंस यहाँ से कट कर दी, देखिए दोस्तों हमने यहाँ से इस रेजिस्टेंस को कट कर देना है। दोस्तों मैं जो सिखाता हूँ ना अपने चैनल पर, जो सिखाता हूँ जेन्युइन सिखाता हूँ, ये उल्टी सीधी चीज़ें नहीं सिखाता। जो भविष्य में रिपेयरिंग में कॉस्ट में आप पैसा कमाना चाहते हैं तो ही हमारे चैनल पे आके आप विजिट कर सकते हैं। अगर आप ये उटपटांग की चीज़ देखना चाहते हैं, कोई एक्सपेरिमेंट वेक्सपेरिमेंट, ये हम नहीं सिखाते। ये उल्टी सीधे काम, बेरोजगारी वाला काम पसंद नहीं है हमें, हमें रोजगारी वाला काम पसंद है। तो देखिए दोस्तों हम यहाँ पे ये वायर अच्छे से लगाते हैं। हम चाहते हैं कि हर एक बंदा रोजगार बने, भाई रोजगार कर सके, आपका दाल रोटी का काम बन जाए सुबह शाम तक, ठीक है ना, मतलब आपका काम बढ़िया बन जाए। हमारा वो नहीं कि भाई एक्सपेरिमेंट करो, ये खरीदो वो खरीदो, ये करो वो वाला करो, ये वाला जुगाड़ वाला काम नहीं है। ये देखिए डीसी के 15 वोल्टेज यहाँ पे आ चुके हैं, 15.21 वोल्ट बिल्कुल करेक्ट आ चुके हैं। आप खुद देख लो यहाँ पे, क्या आपको पता था कि इस फ्यूज़ को डायरेक्ट करने से आपकी यहाँ पे रीडिंग आ जाएगी, वोल्टेज आ जाएगी, या हमारा ये क्या है, आपको लगा था? नहीं लगा ना, क्योंकि हमने दोस्तों इस सर्किट पे पहले काम कर चुके हैं, तीन चार साल से काम कर रहे हैं इस सर्किट पे, मतलब इस सर्किट को रिपेयर कर रहे हैं, बहुत सारे सर्किट आ चुके हैं इस तरह के, तो इसलिए हम इन सर्किटों को बहुत अच्छे से काम कर चुके हैं। अब इस सर्किट को आप आराम से जाके फ्रिज में लगा दो, वहाँ से कंप्रेसर की फीडबैक आएगी और कंप्रेसर की आउटपुट निकल जाएगी और हमारा दोस्तों पीसीबी एकदम जेन्युइन तरीके से चल जाएगा। अब मैं आपको दोस्तों वोल्टेज दिखाता हूँ, ये देखिए दोनों तरफ वोल्टेज आ रही है, 305 है। यहाँ पे चेक करता हूँ दोस्तों, यहाँ पिन स्लिप कर रही है दोस्तों, इधर भी हमारी सेम ही है वोल्टेज, ठीक है। अब दोनों तरफ वोल्टेज आ गई तो हमारी सप्लाई जो है एक्टिवेट हो गई, ठीक है। अब आप इसे आसानी से लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई परेशानी नहीं आएगी। और आप देख सकते हैं आउटपुट में हमारे 15 वोल्टेज आ चुके हैं और अब हमारा सर्किट बिल्कुल रेडी है। तो इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल पे हमेशा बने रहें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं प्यारे भाइयों, जय हिंद, जय श्री राम।